कैसे हो मेरे दोस्तों? फ्लॉप और हिट पर बातचीत होगी India vs Zimbabwe match के ऊपर। उससे पहले क्या तो जबरदस्त टर्न अराउंड देखने को मिला t20 world cup 2022 में। India और Pakistan सेमीफाइनल्स में पहुंच चुके हैं, Group B से फाइनली क्वालिफाई कर चुके हैं और the chokers of world cricket फिर से एक बार बाहर हो गए हैं। सब पर बातचीत होगी, लेकिन उससे पहले India vs Zimbabwe के मैच के ऊपर परफॉर्मेंस पर चलो बात कर ही लेते हैं। फ्लॉप परफॉर्मेंस से बात शुरू करते हैं। यहां पर फीचर करेंगे नंबर एक पर स्किपर रोहित शर्मा। भैया सीरियस दिक्कत है, आज भी स्टार्ट बढ़िया मिला लेकिन कन्वर्जन आज भी आके नहीं मिला। आपको पता है रोहित शर्मा का पुल शॉट क्लास ही अलग है यार उसमें, लेकिन आज वही पुल शॉट कनेक्ट हुआ नहीं जाके और सीधा ऑन साइड बाउंड्री में वेलेंटिन मात्सकाजा के हाथों में कैच दे दिया गया। आज भी देखो स्टार्ट बढ़िया मिला जहां पर उन्होंने पंद्रह रन बनाए मात्र बारह बॉल्स पर और दो चौके भी लगा दिए, लेकिन रन रेट को अप करने के चक्कर में ना फिर से रोहित द हिटमैन शर्मा सस्ते में डिपार्ट हो गए। नंबर दो ऋषभ पंत। भैया कुछ तो सीन लोड हो चुका है इनका, रन्स बनने का नाम ही नहीं दे रहे हैं टी ट्वेंटी आई फॉर्मेट में ऋषभ पंत के लिए। लेफ्ट हैंडेड चाहिए और लाया गया इनको। अब देखो लिमिटेड चांस रहते हैं और मिलते भी वही हैं, उसी में कन्वर्ट करना होता है सब कुछ। बहुत बार चांस मिलता थोड़ी ना है। आते के साथ एक रगड़ा पंत ने चला दिया, लेकिन हाँ लॉन्ग ऑन बाउंड्री पर कुछ जबरदस्त डिस्प्ले ऑफ फील्डिंग दिखाई Zimbabwe की टीम में और खास तौर पे रायन बर्ल ने स्पिनर को बहुत तेजी से हिट करने के चक्कर में ऋषभ पंत हो गए सस्ते में आउट और फिर हो रहे हैं फीचर फ्लॉप परफॉर्मेंस पे। बनाए पंत ने सिर्फ तीन रन और दिनेश कार्तिक की जगह पर पंत आज लाए गए थे। वैसे तो देखो डीके का फॉर्म भी उस तरीके का नहीं आ रहा है world cup में, लेकिन आज जो चांस पंत को मिला था ना उससे बहुत ही अच्छी तरीके से भुना नहीं पाए। प्लेयर नंबर तीन, तो यहां पर ना ज्वाइंट नाम होगा। वैसे तो पूरी Zimbabwe की टीम की बॉलिंग लाइनअप आप इसमें फीचर कर सकते हो, स्पेशली उनकी फास्ट बॉलिंग, लेकिन उसमें से भी हम नाम लेंगे ब्लेसिंग मुजराबानी का। बहुत ही तोड़े गए भैया, इतना मारा कि पूरे का पूरा धागा ही खोल के रख दिया और बहुत ही स्टार पेसर हैं ये जिम्बाब्वियन लाइनअप के। और कैसे कायदे से तोड़ा suryakumar yadav ने, गजब की ही बैटिंग करी उन्होंने। मुजराबानी बहुत ही एक्सपेंसिव साइड पर चले गए जहां पर चार ओवर्स में पचास रन उन्होंने कंसीड किए। हाँ हाँ रोहित शर्मा का विकेट बैक किया, लेकिन भैया इतने रन आप लुटा दोगे तो कहां से कुछ चल पाएगा। विराट और राहुल के कंटिन्यूस विकेट्स जाने के बाद ना Zimbabwe को एक मोमेंटम से प्राप्त हुआ था जिसे उन्होंने भुलाया ही नहीं। और हाँ सेम चीज India ने रपट के मारा। और एक और नाम वो इंडियन साइड से होगा तो वो होंगे अक्षर पटेल। लिया तो देखो अक्षर ने भी एक विकेट, लेकिन बॉलिंग में धारी नहीं दिखी। मुजराबानी ने चार ओवर्स में पचास रन दिए, फिर अक्षर और भी आगे चले गए। तीन दशमलव दो ओवर्स में ही इन्होंने कंसीड किए चालीस रन और लिया एक विकेट। वैसे बहुत ही टर्न कराने के लिए ना अक्सर जाने नहीं जाते हैं, लेकिन वो ऑस्ट्रेलियन पिचेस पर प्रिडिक्टेबल लेंथ पर बॉलिंग करा रहे हैं, इसीलिए वो फ्रूटफुल रिजल्ट अक्षर को मिल नहीं रहे हैं। पहले गेम में भी अक्षर बहुत एक्सपेंसिव थे और अब भारत semifinal में चला गया है और उनको काफी ही चेक रखना होगा अपना ये परफॉर्मेंस। चलते हैं फिर हिट परफॉर्मेंस की तरफ। तो विदाउट ए डाउट नंबर एक जिसकी वजह से आज की जीत मिली, suryakumar yadav। भाई साहब क्या तो इंटेंट है यार बंदे का क्रिकेट में। विराट और राहुल के विकेट्स गिरे थे, स्काई क्रीज पर आए और बॉल वन से ही चौके के लिए गए सूर्या। और हिटिंग तो इतनी जबरदस्त कि भारत ने आखिरी के पांच ओवर्स में 79 रन बनाए, जिसमें से कि इनका योगदान सबसे ज्यादा ही था। नहीं तो इंडियन टीम 140-150 के आसपास वाले मार्क पर ही आ जाती। क्या दो बैट्समैन है यार सूर्या, विकेट्स के पीछे इतने रचनात्मक शॉट्स की Zimbabwe की टीम फील्ड लगा रही थी, लेकिन वो काउंट कर रहे थे रन्स और कंटिन्यूअस स्कोरिंग कर रहे थे। ये शॉट्स को बनाते हैं। अब बताइए ऑफ साइड की क्रैम करने वाली लाइन को स्टंप के अक्रॉस जाके कैसे ऑन साइड पर स्वीप करके फास्ट बॉलर के अगेंस्ट बाउंड्री लगा सकते हो यार। गजब का तो टैलेंट है। आज भी क्विक फायर नॉक खेली सूर्या ने, जहां पर महज 25 बॉल्स खेलकर सूर्या ने अपने बल्ले से निकाले शानदार इकसठ रन। उस पारी में छह चौके और चार छक्के शामिल थे। स्ट्राइक रेट तो इनका वही क्लासिक केस बनता ही चला जा रहा है, जहां पर ये 200 के आसपास बहुत आसानी से स्कोर करते हैं। और फिर आज भी स्ट्राइक रेट आया 244 का। हाँ, गेम चेंजर अलग से कवर नहीं करेंगे क्योंकि सूर्य ही गेम चेंजर है आज के मुकाबले में। प्लेयर नंबर दो, लगातार बैक टू बैक फिफ्टीज और इंटेंट बहुत ही पॉजिटिव रहा है kl rahul का। फ्री फ्लो ऑफ रन्स आज भी देखने को मिले। पिकअप शॉट जो ऑन साइड पर राहुल खेलते हैं ना, तो उससे तो कंप्लीटली ये लगता है कि kl rahul is back in form. Bharat को एक अच्छी शुरुआत राहुल ने दी और एक एंड से कंटिन्यूअस रन स्कोर कर रहे थे राहुल। हालांकि डिसअपॉइंटेड होंगे राहुल अपने परफॉर्मेंस से क्योंकि आज भी फिनिश नहीं कर पाए बढ़िया स्टार्ट देने के बाद। बांग्लादेश के अगेंस्ट भी 50 रन बना के तुरंत आउट हो गए थे और आज भी जैसे ही 50 बनाई वैसे आउट हो गए। राहुल के बल्ले से आए इक्यावन रन, जिसमें उन्होंने 35 बॉलों का सामना किया और तीन चौके और तीन छक्के जड़े। स्ट्राइक रेट राहुल का आया एक सौ पैंतालीस दशमलव सात एक का। तो all in all a hit performance. Player number तीन, वैसे तो आज इंडियन बॉलिंग एकदम टॉप नॉच थी बॉस, क्या तो स्विंग सेकंड इनिंग्स में मिल रही थी और जब स्विंग आई तो फिर स्विंग मास्टर से ज्यादा प्रॉमिसिंग तो कोई और हो नहीं सकता ना, वो है none other than Bhuvneshwar Kumar. Arshdeep, Shami, Hardik और अश्विन सबने ही फुल क्लॉक पावर परफॉर्मेंस करी, लेकिन जो पहले दबाव बनाने का काम वो भुवी ने किया ना, अर्ली ब्रेक थ्रूज दिलाए जिसके लिए वो जाने जाते हैं, और डिलीवरी इज एकदम बैंग ऑन टारगेट थी। बॉल हवा में लहरा रही थी, अंदर और बाहर दोनों ही हरकत कर रही थी, सीम बढ़िया ही डिलीवर हो रहा था और सबसे इंपॉर्टेंट बैट्समैन समझ ही में नहीं आ पा रहा था कि किस एंड पर खेलें।
बीट हो रहे थे बैट्समैन बहुत ही बढ़िया तरीके से। तीन ओवर्स में एक मेडन ओवर डाल दिया, ग्यारह रन दिए और एक विकेट स्कैल्प करके दिया। इकोनॉमी रेट आया तीन दशमलव छह सात का। अब बताइए क्या तो बॉलिंग कराई भाई ने। नोटेबल मेंशन में एक पार्टनरशिप फीचर करेंगे हम बिटवीन सिकंदर रजा और रायन बर्ल के बीच में। बहुत ही प्रेशर सिचुएशन थी यार। Zimbabwe का batting attack Indian bowling lineup के सामने नतमस्तक हो चुका था। वहां पर आके दोनों ही बैट्समैन ने रेस्क्यू किया। एक समय पर Zimbabwe छत्तीस रन पर पांच विकेट डाउन था, उधर से निकलकर दोनों ने साठ रन जोड़े और एक फाइटिंग स्पिरिट तो देखो दिखाई दी। रायन बर्ल भी इनोवेटिव शॉट सूर्या की तरह विकेट्स के पीछे मार रहे थे, लेकिन वो थोड़े से प्रिडिक्टेबल भी हो रहे थे यार। फिर मैच में हिट पारी में नोटेबल मेंशंस में दोनों की पार्टनरशिप आती है। तो दोस्तों एमसीजी का मैदान था और भारत ने पहले बैटिंग करते हुए Zimbabwe के सामने मुश्किल 187 रन का लक्ष्य रखा था, जिसके आसपास भी Zimbabwe पहुंच नहीं पाई और इकहत्तर रन से मैच हार गई और उनका world cup कैंपेन भी हुआ खत्म। But overall well played Zimbabwe. और टेबल टॉपर्स बनते हुए India थ्रू कर गई है सेमीफाइनल्स में Pakistan के साथ। ट्रिपल हेडर संडे था आज, सबसे बड़ा उलटफेर सुबह ही सुबह, जहां पर नेदरलैंड्स ने साउथ अफ्रीका को हरा दिया। बहुत ही बड़ा अपसेट हो गया यार और साउथ अफ्रीका को world cup की रेस में बाहर ही कर दिया। अब तो सीरियसली लग रहा है यार, कुछ लेटोलीन तो हो ही लिया है किस्मत में। साउथ अफ्रीका को चोकर्स ऐसे ही नहीं बुलाया जाता है। मुंह को आया जीत का स्वाद, लेकिन आ नहीं पाया एट द एंड। वहां पर दूसरे गेम में Pakistan ने बांग्लादेश को हराया। हालांकि हां, अंतिम में जाके मैच फंस गया था और Pakistan टीम ट्रबल में दिख रही थी, लेकिन एट द एंड Pakistan पांच विकेट से जीत गया। मिडिल ओवर्स में गेम थोड़ा सा डाइसी हो गया था, हालांकि मोहम्मद हारिस और शान मसूद की इनिंग्स ने उसमें भी गो थ्रू कर दिया। जिस तरीके से अर्ली एग्जिट पर पाक खड़ा हो गया था, वहां से तो अच्छी वापसी करी है। Well played team Pakistan. Group A से सेमीफाइनल्स में आ चुके हैं England और New Zealand, और ग्रुप में तो आपको पता ही है India और Pakistan. अब तो the real game is on. तो ये था आज का मामला। अब आपके पास भी और पॉइंट्स होंगे तो कमेंट सेक्शन पर बताना हमें और हमारे ज्ञान का संचार करना। अगर आप डिसएग्री भी करते हो ना तब भी बताना, क्योंकि आप और हम ही तो मिलकर परिपक्वता लाते हैं ना। तो कैसी लगी आपको वीडियो? अच्छी लगी होगी ना तो लाइक और शेयर भरने से दबा देना, ताकि वीडियो में उड़ान बढ़ जाए और आगे तक के सर करके चली जाए। पहली बार अगर लैंड हुए और कंटेंट अच्छा लगा हुआ होगा ना तो सब्सक्राइब करना हमें। मजा तो देखो फिर आपको और हमको दोनों को बहुत ज्यादा आने वाला है यार। बेल आइकॉन भी फटक करके प्रेस कर देना, अरे तभी तो आपकी चैनल स्विंग की वीडियो मार्केट में आ गई है, पहली फुर्सत में पता चल जाएगा। और हाँ, अपना और अपने घर वालों का ना ध्यान बहुत देना, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। फिर मिलता हूं मैं आपसे।